Hey guys welcome back in YouTube channel Niku Choudhary reaction. मैं हूं नताशा। अभी अभी मैंने एक वीडियो देखी जो कि सरोज मुस्कान चैनल पर है। सरोज मुस्कान चैनल किसका है आपको पता ही होगा, अगर नहीं पता तो बता दूं कि Armaan malik की भाभी यानी कि Kuldeep malik की वाइफ का वो चैनल है, जिस पर अभी कुछ दिन पहले काफ़ी ज़्यादा हंगामा हो रहा था कि चैनल बंद होने वाला है, जिसके बारे में हमने आपको बता दिया था कि चैनल बंद नहीं होने वाला, उस पर स्ट्राइक पड़ी थी जो कि गेमिंग ऐप के प्रमोशन के बाद में उन पर स्ट्राइक पड़ी थी। तो फिलहाल वो उन चैनल पर एक्टिव हो गई है और जो उन्होंने वीडियो डाली है उसके बाद में Armaan malik और उनकी फैमिली को सावधान करने के लिए उन्होंने वीडियो डाली है। दरअसल काफ़ी दिनों से कालू भैया गायब थे, अचानक से कालू भैया वापस आ गए हैं। आपको बता दें एक हफ्ते पहले वो वापस आ गए थे। वहीं पर जो Armaan malik है उनकी फैमिली के द्वारा जो सरोज है उनको ये कहा भी गया था कि वो वापस आ गया है और अपने हांसी वाले घर में है। जी हाँ, आपको पता ही होगा कि Kuldeep और सरोज का काफ़ी ज़्यादा झगड़ा हो गया था, जिसके बाद में सरोज ने हांसी छोड़ दिया था और जो Kuldeep है वो भी रिहैब में चले गए थे। इसके बाद Kuldeep को तो रिहैब से बुला लिया गया जब Armaan malik के बच्चों का जन्मदिन था, लेकिन जो उनकी वाइफ है, Kuldeep की वाइफ है, वो अपने बच्चों के साथ में अपने मायके के पास में ही घर लेकर रह रही थी, यानी कि हांसी नहीं रह रही है। लेकिन फिर Armaan malik चले गए बिग बॉस में। जब वो बिग बॉस में गए तो अचानक से Kuldeep गायब हो गए या ये कहे कि रिहैब में भिजवा दिए गए। बट अचानक से Kuldeep वापस आए एक हफ्ता पहले और वो Armaan malik के साथ में ना रहकर अब रह रहे हैं अपने हांसी वाले घर में, वो भी अकेले हांसी वाले घर में अकेले रह रहे हैं। और इतना ही नहीं, अपने इंस्टाग्राम पर वो वीडियोस भी अपलोड कर रहे हैं, शॉर्ट्स अपलोड कर रहे हैं, जिसमें वो अपने वही शराब का शेड्यूल और वही दोस्तों के साथ में उल्टे सीधे काम करते हुए नज़र आ रहे हैं। जिसके बाद परिवार वालों ने कोई एक्शन नहीं लिया। लेकिन अब सरोजो सरोज जो हैं यानी कि Kuldeep की पत्नी, उन्होंने सामने आई है और उन्होंने कहा है कि अगर आप लोगों ने इस पर कोई एक्शन नहीं लिया और कुछ भी मिस हैपनिंग हो जाती है, क्योंकि ये लोग वही है जिनके साथ हम हमेशा Kuldeep को बैठने से रोकते हैं, उनके साथ जाने से रोकते हैं, यानी कि ये कहे कि गलत संगत जिसको बोला जाता है, हाँ, ये लोग वही है। आपको पता है कि वो लोग उनके साथ घूम रहे हैं, अगर कुछ भी उनके साथ में होता है, मिस हैपनिंग कुछ भी होती है, तो मैं या मेरा परिवार उसके लिए जिम्मेदार नहीं होंगे। फिर मेरे ऊपर एलिगेशन लगाने का कोई फ़ायदा नहीं है। वहीं पर दूसरी तरफ जब Armaan malik को एक हफ्ते से पता है कि Kuldeep malik ऐसी संगति में है जहां पर उनकी जान को भी खतरा है और वो वैसे भी वहां पर काफ़ी ज़्यादा इंटेक कर रहे हैं, तो भी फिर भी Armaan malik कुछ भी रेस्पॉन्स नहीं कर रहे हैं, कुछ भी फैसला उन्होंने नहीं लिया, ना तो अपने भाई को लाने का और ना ही इस चीज़ पर कुछ भी बात करने का।
आपको बता दें कि जिस वक्त Armaan malik के जो भाई है कुलदीप और उनकी वाइफ की कंट्रोवर्सी हुई थी, उस वक्त कुलदीप को लेके आने पर उनकी वाइफ काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हुई थी कि ये रिहैब से निकलवा के लेके आ जाते हैं और खामियाजा हमें भुगतना पड़ता है। वहाँ पर Armaan malik काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हुए थे जो सरोज है उनके ऊपर, और इतना तक कह दिया था कि अगर मुझे मेरे भाई को की जान बचाने के लिए उनको रिहैब में ज़िंदगी भर भी डलवाना पड़ा, उनकी देखभाल करनी पड़ी तो मैं करूँगा। जिसके बाद लोग काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस हुए थे और लोगों ने कहा था कि Armaan malik को अपने भाई की चिंता है, इस वजह से वो ये एक्शन ले रहे हैं। काफ़ी कुछ उन्होंने कहा था, लेकिन अब जो चीज़ें नज़र आ रही है उससे ऐसा ही लग रहा है कि अब Armaan malik जो कर रहे हैं वो चीज़ें सही नहीं है। वहाँ पर एक तरफ उनके भाई की जो है हालत ख़राब होती जा रही है, वो गलत संगति में फिर से पड़ते जा रहे हैं और Armaan malik अपने ही कामों में लगे हुए हैं। सवाल ये भी उठ रहा है, लोग ये भी सवाल कर रहे हैं कि अब कहाँ गया वो भाई जो कि उस टाइम पर इतनी रेस्पॉन्सिबिलिटी निभा रहा था, जब उसका घर टूटा था, उसकी वाइफ उसे छोड़ कर गई थी, उस वक्त वाइफ को टारगेट कर रहा था कि मैं अपने भाई के लिए कुछ भी करूंगा, लेकिन आज कहाँ है वो भाई, आज क्यों वो नहीं बोल रहा है जब उसका भाई इतनी गलत संगति में पड़ चुका है, या फिर ये कहे कि इतने गलत काम कर रहा है। इससे तो ऐसा ही लग रहा है कि जो Armaan malik उस वक्त बोल रहे थे कि मुझे मेरी परिवार की चिंता है, मैंने बहुत कंधों पर उठा लिया बोझ, यानी कि अपनी जो परिवार वाले मरे हैं उनका कंधों पर काफ़ी बोझ उठा लिया, अब मैं कुछ भी बर्दाश्त नहीं कर सकता कि मेरे परिवार वालों को या किसी को कुछ हो तो मुझे उनकी रेस्पॉन्सिबिलिटी लेनी है। वहीं पर Kuldeep malik की उन्होंने रेस्पॉन्सिबिलिटी ली हुई थी, लेकिन अब वो कुछ भी रेस्पॉन्सिबिलिटी निभाते हुए क्यों नज़र नहीं आ रहे हैं, क्यों उनको वहाँ अकेला छोड़ा हुआ है, क्यों इस पर कुछ बात नहीं कर रहे हैं, ये काफ़ी बड़े सवाल इकट्ठा। अगर कुलदीप की वाइफ यानी कि सरोज इस चीज़ के लिए ना बोलती तो लोगों को पता ही ना चलता कि आखिरकार चल क्या रहा है और सारा ब्लेम फिर से सरोज के ऊपर आ जाता। लेकिन सरोज ने अपनी तरफ से क्लियर कर दिया है कि मैं वहाँ नहीं जाऊँगी, मैं इन चीज़ों को नहीं रोकूंगी, कि मैं अब ये चीज़ें बर्दाश्त नहीं कर सकती। अब देखना यह हो गया कि Armaan malik क्या इस पर कोई स्टेप लेंगे या फिर हमेशा की तरह सिर्फ गोल मोल बातें घुमाकर इसको छोड़ देंगे। लेकिन एक सवाल ये भी उठ रहा है कि क्या जो Kuldeep malik है वो अगर रिहैब सेंटर में थे तो उनको छुड़वा कर कौन लेकर आया है? अगर उनको किसी ने छुड़वाया है, वो बाहर आए हैं, तो वो क्यों बाहर लाए गए हैं अगर जिम्मेदारी ही नहीं निभानी थी? तो ये सवाल भी उठ रहा है। खैर जो भी है, अब तो जो Armaan malik की जो स्थिति चल रही है, उनकी फैमिली की जितनी कंट्रोवर्सी हो रही है, जितनी वो घिरे हुए हैं, ऐसा लग रहा है कि उनका बैड टाइम चल रहा है। और उसी में अगर उनके भाई से रिलेटेड ये चीज़ें आ रही है कि भाई ये जिम्मेदारी भी Armaan malik ने छोड़ दी है अपनी तरफ से, तो फिर भी Armaan malik पर काफ़ी बड़े सवाल उठ रहे हैं। तो चलिए हम करते हैं वीडियो को एंड, मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.